हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं अंकित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने online platform agri institute UP पे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। कहते हैं कि बेहतर से बेहतर की तलाश कर, बेहतर से बेहतर की तलाश कर, मिल जाए अगर नदी तो समंदर की तलाश कर। यूं तो तोड़ देता है पत्थर आईने को, पर जो तोड़ दे आईना पत्थर को, ऐसे आईने की तलाश कर। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि विद्युत का चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है और फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या होता है और फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या होता है। चुटकियों में इसको हम सॉल्व करेंगे, इसके बाद में दोबारा आपको पढ़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप हमारे साथ बने रहिए। देखो अगर हम बात करते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, तो आप लोग यहाँ पे एक शब्द देख सकते हो, प्रेरण। प्रेरण का मतलब होता है किसी भी चीज़ से प्रेरणा लेना, समझ रहे हो, किसी भी चीज़ से प्रेरणा लेना। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, जब कोई चालक तार होता है उसको चुंबक के ध्रुवों के बीच में, अर्थात यन और यस के बीच में, एक यन हो और एक यस, इसके बीच में रख करके जब गति कराई जाती है चालक तार में, जैसे कि तांबे का तार ले लो और एक चुंबकीय क्षेत्र हो, ऐसे इधर एक इधर चुंबक हो और इसमें तांबे के तार को गति करा दो, तो यहाँ पे इस तांबे के तार में विद्युत उत्पन्न हो जाती है, करंट उत्पन्न हो जाता है। तो ये जो विद्युत उत्पन्न होता है इसी को कहते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। अर्थात ये विद्युत जो उत्पन्न हुई है ये चुंबक से प्रेरणा लेके उत्पन्न हुई है। तो इसकी बात अगर हम करते हैं, देखो लिखा है, यदि किसी चालक तार को नाल चुंबक के दोनों ध्रुवों के बीच तेजी से ऊपर नीचे चलाया जाता है, कोई भी नाल चुंबक हो, उसमें कोई भी चुंबक हो, उसके ध्रुवों के बीच दो ध्रुव होने चाहिए, ध्रुवों के बीच में कोई चालक तार ले लो और उसको आगे पीछे करो या ऊपर नीचे करो, अर्थात गति कराओ किसी तरीके से, तो जो तार होता है वायर, उसमें करंट उत्पन्न हो जाता है। क्या उत्पन्न होता है? करंट, अर्थात विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। विद्युत जो उत्पन्न होती है इसको कहते हैं प्रेरित विद्युत। क्या कहते हैं? प्रेरित विद्युत, क्योंकि ये प्रेरणा लेके उत्पन्न हुई चुंबक से। अब समझ में आ गया होगा कि प्रेरित विद्युत क्या होती है। जब हम किसी चुंबक के दो ध्रुवों के बीच में कोई चालक तार को बहुत तेज़ी से गति कराते हैं तो उस चालक तार में एक विद्युत उत्पन्न होती है। जो विद्युत उत्पन्न होती है इसको विद्युत, इसको प्रेरित विद्युत कहते हैं। समझ में आ गया होगा। अब अगर बात करें विद्युत धारा जो होती है इसकी दिशा काहे से नापी जाती है, तो गैल्वेनोमीटर से। याद कर लेना, गैल्वेनो कैसे हम याद करेंगे, गैल, गैल माने होता भोजपुरी में जाना, गैल माने जाना। तो अगर कोई जा रही है चीज़ तो गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर। जैसे धारा इधर को गई है तो गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनो याद कर लेना, गैल, ठीक।
अगर बात करें विद्युत धारा केवल नापी जाए तो अमीटर से, जो घर में लगे होते हैं मीटर, ठीक। अब फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम हम बात करने जा रहे हैं। आपने ऐसे कभी नहीं पढ़ा होगा जैसे हम पढ़ाने जा रहे हैं, एक ही बार में समझ में आ जाएगा। देखो ये बायां हाथ है, तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या कहता है, यदि हम बाएं हाथ के नियम के अनुसार अपनी मध्यमा उंगली और इसके पास वाली तर्जनी उंगली और अंगूठा को परस्पर इस प्रकार लंबवत फैलाएं कि ये तीनों एक दूसरे के लंबवत हों, नब्बे अंश का कोण बना रही हों। अब क्या होता है यहाँ पर याद कर लेना, ये जो होता है अंगूठा, ये बल बताता है, धारा पे लगने वाला बल, ये बताता है दिशा, धारा की दिशा, और ये बताता है धारा। समझ में आया? देखो इसको ऐसे याद कर लेना आप लोग, जैसे मान लो आपके वहाँ कोई मेहमान आया है, कौन आया है? मेहमान। तो उस मेहमान ने कहा भैया चलो हमको खेत दिखा दो अपने, तो आप लोग खेत दिखाने ले गए हो, खेत दिखाने जब गए हो उसको, तो उसने कहा बताओ आपका खेत कौन है, तो ऐसे आपने किया, कहा देखो ये हमारा खेत है, मतलब ये हमारा क्षेत्र है। अब जो ये वाली उंगली हुई आपकी, ये वाली, ये क्या बता रही है? क्षेत्र। आपने कहा मामा देखो ये वाला हमारा क्षेत्र है, ठीक। अब इसके बाद क्या होता है, अब ये तो क्षेत्र बता रही है ये वाली, और ये क्या बताएगा? बल। जैसे वहाँ पे कोई चीज़ रखी थी थोड़ी सी, तो आप उसको कह रहे हो चलो इसको भी घर लिए चलें, ठीक, जैसे जानवर के लिए कुछ चारा वारा या कुछ और चीज़, तो उसको भी ले आ रहे हो घर। तो ये क्या बता रहा है, सिर पे रखते हो ऊपर से बल लगता है, हर किसी के ऊपर से बल लगाया जाता है। याद कर लेना, ऊपर से क्या लगाया जाता है? बल। और ये वाला उंगली ने क्या बताया? क्षेत्र, कि यही वाला हमारा क्षेत्र है। अब नीचे देखो नहर होती है, नहर से नालियाँ निकाल के खेतों में लाई जाती हैं, तो ये धारा बताती है। ये उंगली नीचे वाली क्या बता रही है, कह रहे हो मामा ये धारा बह रही है, अर्थात ये वाली उंगली क्या बता रही है, ये बता रही है कि ये नीचे धारा है। ये उंगली बता रही है कि सामने वाला अपना क्षेत्र है, अर्थात अपना खेत है, ठीक। और ये बता रहा है कि ऊपर से बल। अब देखो जैसे ऊपर से बल पड़ रहा है तो बल कौन बता रहा है, बाएं हाथ के नियम के अनुसार बल अंगूठा बताएगा, और ये क्षेत्र बता रही है उंगली कि वो सामने वाला क्षेत्र है, ये क्षेत्र बताएगी उंगली, ठीक ठीक। और ये वाली जो उंगली होती है ये धारा की दिशा बताती है, ये वाली उंगली धारा की दिशा के नीचे धारा बह रही है। उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। बताओ अंगूठा क्या बताता है? अगर अंगूठे की बात करें हम तो अंगूठा क्या बताता है? अंगूठा बताता है चालक पर लगने वाला बल, चालक पर लगने वाला बल। याद कर लेना क्या बताता है, बल। यहाँ पे याद कर लेना क्या बताता है, अंगूठा बता रहा था बल कि ऊपर से बल लग रहा है। अच्छा ये वाली उंगली होती है तर्जनी उंगली, ये तर्जनी उंगली क्या बताती है, तर्जनी उंगली बताती है चुंबकीय क्षेत्र। अभी हमने बताया ये वाली उंगली क्या बता रही थी, क्षेत्र बता रही थी, तो ये बताती है चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र याद कर लेना।
अच्छा, वो चुंबकीय क्षेत्र। अब ये वाली उंगली क्या बताएगी? मध्यमा उंगली। ये क्या बताएगी? ये बताएगी धारा की दिशा। क्या बताएगी? धारा की दिशा। देखो फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम आपको समझ में आ गया होगा। जो ऐसे आपको लिखना है, अगर हम अपने बाएं हाथ के अंगूठे और तर्जनी उंगली और मध्यमा उंगली को परस्पर इस प्रकार लंबवत फैलाएं कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हों, नब्बे अंश का कोण बना रहे हों, तो अंगूठा चालक पर लगने वाले बल को बताता है और तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है और मध्यमा उंगली ये धारा की दिशा को बताती है। ठीक, ये धारा बता रही थी, नीचे धारा बहती है, सामने वाला खेत है और ये बल ऊपर से लग रहा है। ठीक, अच्छा ये वाला हो गया। अगर फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम की बात करें तो दाएं हाथ का नियम क्या बताता है? दाएं हाथ के नियम को याद कर लेना, अंगूठा बताता है गति केवल, याद कर लेना। ये क्या बताएगा? गति। और जो चुंबकीय क्षेत्र होता है ये क्षेत्र ये बताएगा क्षेत्र, और जो ये वाली होती है ये दिशा बताएगी, धारा की दिशा। कुछ नहीं होता है इसमें, कोई भी चेंजमेंट नहीं है। आप लोग देख सकते हो ये, ये बता रहा है चालक पर लगने वाला बल, ये बता रहा है चुंबकीय क्षेत्र, ये बता रहा है धारा की दिशा, वो बता रहा है चालक की गति, ये चुंबकीय क्षेत्र, ये प्रेरित धारा बताएगी, नहीं प्रेरित धारा की दिशा। चलो तो देखो आपको समझ में आ गया होगा। बाएं हाथ के नियम के अनुसार ये बताएगा बल, ये बताएगा क्षेत्र, सामने हमारा क्षेत्र है, ठीक, ये बताएगी धारा की दिशा, ठीक, ये बताएगी धारा की दिशा। और दाहिने हाथ के नियम के अनुसार अगर हम दाएं हाथ की तीनों उंगलियों को अर्थात मध्यमा, तर्जनी और अंगूठे को इस प्रकार फैलाएं कि तीनों परस्पर लंबवत हों, ठीक, तो ये क्या बताएगा, इसमें ये गति बताता है, बस याद कर लेना। इसमें बल बता रहा था, इसमें गति अंगूठा बताता है, अंगूठा गति बताता है, तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र, इसमें भी चुंबकीय क्षेत्र, इसमें भी, और मध्यमा उंगली प्रेरित धारा की दिशा इसमें बताती है और इसमें भी धारा की दिशा ही बताती है। तो उम्मीद करता हूं कि ये समझ में आ गया होगा। अब मैक्सवेल के पेंच का नियम हम बताने जा रहे हैं, हमारे साथ में बने रहिए। तो दोस्तों देख सकते हो आप लोग यहाँ पर मैक्सवेल के दक्षिणावर्ती पेंच का नियम क्या होता है। एक मैक्सवेल साइंटिस्ट थे, उन्होंने बताया कि हम अगर किसी पेंचकस को दाहिने हाथ में पकड़ करके इस प्रकार घुमाएं कि जिस दिशा में धारा जा रही हो, अर्थात इधर से अगर धारा इधर को जा रही है, विद्युत धारा नहीं, करंट फ्लो हो रहा है, इधर से इधर को जा रहा है, ठीक, तो हम इस प्रकार पेचकस को पकड़ करके घुमाएं कि जो पेंच होता है, पेंच जो होता है धारा की दिशा में आगे को बढ़े। जैसे ये है पेंच, अब ऐसे जब इसको घुमाएंगे तो आगे जाएगा ना, ऐसे जब घुमाएंगे तो बताते हैं कि इस नियम के अनुसार यदि हम पेचकस को दाएं हाथ में पकड़ करके, किस हाथ में, दाएं हाथ में पकड़ करके इस प्रकार घुमाएं कि पेंच जो है, पेंच की नोक वो धारा की दिशा में आगे बढ़े। कैसे बढ़े आगे? धारा की दिशा में आगे बढ़े, तो पेंच घूमने की दिशा जो होती है वो चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा बताती है। अर्थात अगर पेंच ऐसे ऐसे घूम रहा है और आगे को बढ़ रहा है तो चुंबक जो इसमें होगा वो कैसे चल रहा होगा? सीधे चलेगा? नहीं, चुंबक ऐसे ऐसे चल रहा होगा। कैसे? ऐसे ऐसे। जैसे मान लो ये वाला है, चुंबक की बल रेखाएं ऐसे चलेंगी, ऐसे ऐसे, ठीक, ऐसे ऐसे चुंबक घूमता हुआ जाएगा, ये बताते हैं। मान लो ए से करंट जा रहा है बी की तरफ, ठीक, ऐसे करंट जा रहा है और हम इस हाथ में पकड़े हुए हैं दाएं में और ऐसे घुमा रहे हैं इसको, पेंच को, तो पेंच जो है अगर आगे को बढ़ रहा है तो चुंबकीय बल रेखाएं ऐसे होंगी, ऐसे, समझ में आ रहा है, ऐसे होंगी चुंबकीय बल रेखाएं। ये चुंबकीय बल रेखाएं ऐसे होंगी, देख लो आप लोग, ठीक। तो मैक्सवेल का ये नियम होता है। देखो हमने बताया सबसे पहले प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या होता है, तो प्रेरित विद्युत चुंबकीय बल क्या होता है, जब चुंबकीय क्षेत्र में तांबे के तार को रख करके उसमें गति करा दो तो अपने आप करंट उत्पन्न हो जाता है, ठीक। जैसे मोटर होता है, मोटर में देखो अंदर तांबे का तार भरा होता है और उस तांबे के तार को खूब तेज घुमा दो, मोटर अपने आप करंट बनाने लगता है, ठीक। फिर हमने बताया यहाँ पर कि बाएँ हाथ का नियम क्या होता है। फिर बाएं हाथ के नियम में हमने क्या बताया, अगर अपनी तीनों उंगलियों को परस्पर इस प्रकार लंबवत फैलाएं कि ये एक दूसरे से नब्बे अंश के कोण पर हों, तब क्या होता है, जो अंगूठा होता है ये चालक पे लगने वाले बल को बताता है और ये तर्जनी उंगली क्षेत्र बता रही थी और ये, ये विद्युत धारा बता रही थी, नीचे धारा चल रही है। और दाहिने हाथ के नियम में क्या था, ये गति बताता था, ये क्षेत्र बताता था, ये प्रेरित धारा बताती थी। केवल गति उसमें बताता है, बस याद कर लेना। अंगूठा में थोड़ा सा फर्क होता है, उसमें अंगूठा गति बताता है, दाहिने वाले में गति बताता है, ठीक, और बाएं वाले में क्या बताता है, बाएं वाले में जो अंगूठा होता है वो बल बताता है। बा से बायां, बा से बल, याद कर लेना, ठीक। तो इस तरीके से आप लोग याद कर लेना। उम्मीद करता हूँ हमारी क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं अगली क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।